Hello everyone, Pooja here from EasyVasstu. I'm a tarot card reader, numerologist, Vastu consultant and an astrologer. आज का ये वीडियो है regarding March twenty twenty love readings. So आप थंबनेल से जान सकते हैं कि आपकी कौन सी राशि और किस राशि का ये रिगार्डिंग वीडियो है। उसी के साथ साथ अगर आप डेली tarot reading चाहते हैं तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram या Facebook पर, जहां पर मैं डेली टैरो रीडिंग्स प्रोवाइड कर सकती हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके लिंक्स अवेलेबल हैं, आप वहां से मुझे फॉलो कर सकते हैं। उसी के साथ साथ बहुत लोग पूछते हैं कि मैम आपकी लव रीडिंग ज़ोडिएक साइन पे बेस्ड है कि मून साइन पे बेस्ड है, you know कैसे हम उसे रिलेट कर सकते हैं। मैं सिंपली कहती हूँ कि जितनी भी मेरी रीडिंग्स हैं ऑन यूट्यूब चैनल वो सारी बेस्ड होती हैं ऑन the zodiac sign, मतलब जो आपकी राशि बन के आती है। मान लीजिए आप फर्स्ट नवंबर को बॉर्न है तो आप स्कॉर्पियन हुए हैं, बट इसके अलावा आप साथ ही साथ आप मून साइन से भी देख सकते हैं, आप लग्न से भी देख सकते हैं। It's as per your belief system कि आप किस पे मानते हैं आप ये राशि हैं। तो अगर आपको लगता है ना कि आप लिब्रा हैं, आप मून साइन से ज़्यादा कनेक्ट होते हैं, तो आप मेरे वीडियो आप मून साइन के अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। वो एनर्जीज भी आपको हेल्प करेंगी समझने में। तो it's up to you कौन सी राशि को आप देख के सबसे ज़्यादा रिलेट करते हैं, आप वो देख सकते हैं। बट अगर आप जानना चाहते हैं मैं किस बेसिस पे वीडियोस बना रही हूँ तो वो ज़ोडिएक साइन के ऊपर बेस्ड हैं। बट आप मून साइन, ज़ोडिएक साइन, लग्न, कोई भी राशि से जिससे आप ज़्यादा कनेक्ट होते हो उसके बेसिस पे देख सकते हैं। I wish कि आपसे वो रिलेट हो, कनेक्ट हो, आपकी हेल्प करे। रेस्ट उसके अलावा I wish you all the good luck and positivity for the March month. चाहे आपका लव लाइफ हो, करियर लाइफ हो, हर तरीके से आपके लिए पॉजिटिव हो, शुभ हो। Rest, enjoy the reading. बहुत लोग को मैं ये भी कहना चाहूँगी कि ये रीडिंग्स ऑफ कोर्स जनरल होती हैं, बट मैं ये मानती हूँ कि अगर आप तक ये वीडियो पहुँचा है उसका ज़रूर कोई ना कोई कारण है, डिवाइन मैसेजेस हैं, because tarot cards कहीं ना कहीं इसी तरीके से काम करते हैं। तो मैं इन पे मानती हूँ, I believe them. So I hope ये डिवाइन मैसेजेस आपकी जर्नी में, आपके ये मंथ में आपकी हेल्प करें, आपको गाइडेंस दें, सही रास्ता दें। That's all my wishes for you. So चलिए इसके बाद आपकी रीडिंग आपके सामने आ जाएगी। Thank you so much. Hello Libra, so ये रीडिंग आपके लिए है। मैं वन बाय वन एक्सप्लेन करूँगी हर एक कार्ड का मीनिंग। बट सबसे पहली चीज़ कि मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में लिब्रास कैसा फील करें in terms of their love life. सबसे पहली चीज़ जो आपके लिए कार्ड आया है वो है the six of cups. ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि आप जो कुछ लिब्रास के लिए मैं कहना चाहूँगी वो अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं अपने पार्टनर को मिस कर रहे हैं, अपने पुराने दिन याद कर रहे हैं कि कितना अच्छा कनेक्शन था, कितना अच्छा बॉन्ड था। तो बहुत ही डीप, लविंग, इमोशनल, रिस्पेक्टेड, प्यार भरी फीलिंग्स हैं, जिसे हम कहते हैं ना कि हमें ऐसा लगता है कि नो ये एक ट्रू लव है, एक डिवाइन लव है, एक डिवाइन कनेक्शन है। उस तरीके की फीलिंग से आप गुजरते हुए दिख रहे हैं। ये वन ऑफ the tarot में वन ऑफ the most प्यारा और लविंग कार्ड है, because यहाँ पे एक शेयरिंग दिखती है, केयरिंग दिखती है, जहाँ पे हम कहते हैं ना कि हम कहते हैं बचपन का प्यार सबसे इनोसेंट प्यार होता है, वैसा एक रिश्ता दिखता है आपका। एंड इसी प्यार को आप याद कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं। और एक हम कहते हैं ना, अगर कई रिश्ते ऐसे होते हैं कि अलग भी हो जाओ फिर भी एक वो रिस्पेक्ट, प्यार रहता ही है, एंड जो कभी जाता नहीं, उस तरीके का एक यंग ट्रू लव दिखता है आपके दिल में उनके लिए।
वहीं कुछ तरीके के लिए मैं लिब्रास के लिए कहना चाहूँगी, अपनी लव लाइफ में बहुत कॉम्प्रोमाइजिंग, बहुत एफर्ट, बहुत गलतियों को भी माफ़ किया है, बहुत कुछ किया अपने रिलेशनशिप में, बट लिब्रास कहीं ना कहीं मार्च में इन सारी चीज़ों को मिस भी कर रहे हैं। अगर ऑलरेडी कमिटेड रिलेशनशिप में तो बहुत ज़्यादा एफर्ट भी ले रहे हैं, दूसरे पर्सन को मनाने के लिए, समझाने के लिए एफर्ट्स लेते हुए दिख रहे हैं। तो बहुत ही लविंग, केयरिंग और जेंटल एनर्जीज दिख रही हैं लिब्रा के you know मन में, उनकी फीलिंग्स में। वहीं अगर मैं बात करूं आपके पार्टनर कैसा महसूस कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपके लिए कार्ड आया है कि थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड। अब ये देखते ही थोड़ा सा ड्रामेटिक लगता है, बट कोई चिंता की बात नहीं है। ये बताता है कि आपके पार्टनर किसी चीज़ को लेके हर्ट हैं, डिस्टर्ब हैं, उन्हें कोई फीलिंग्स को किसी चीज़ का बुरा लगा है और आप शायद से इसी चीज़ के लिए उन्हें समझा रहे हैं, मना रहे हैं, बता रहे हैं, पर वो आपकी शायद फीलिंग समझ नहीं पा रहे हैं। एंड इन्हीं चीज़ों की वजह से वो अपना टाइम ले रहे हैं इंप्रूव एंड हील होने के लिए, और वहीं आपको वो चीज़ें तकलीफ़ दे रही हैं। कहीं ना कहीं अगर कमिटेड रिलेशनशिप में तो इस मंथ में थोड़ा सा टाइम दें अपने पार्टनर को, स्पेस दें, वो समझेंगे। आगे हम जानेंगे और क्या सिचुएशन दिखती है। बट वहीं है मैं कहूँगी अगर आपकी लाइफ में ना आपके पार्टनर का बात नहीं हो रही है, ब्रेकअप हो चुका है, बहुत से इश्यूज चल रहे हैं, बहुत सी रुकावटें आ चुकी हैं, तो ये टाइम पीरियड में आप जो इस मंथ में जो फील कर रहे हैं, ये चीज़ें आपको महसूस करने के लिए मैं रोकूंगी नहीं, बट थोड़ा अपने आप के साथ केयरिंग रहें, जेंटल रहें, अपना भी ख्याल रखें। अब you know दूसरों की बहुत ज़्यादा ख्याल रखते रहते हैं, अपने आप को ना भूल जाए। Because मुझे ये वीक में, ये मंथ में सॉरी, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल um, बहुत ज़्यादा इमोशनल लग रहे हैं अपने पार्टनर को लेते हुए एंड बहुत ज़्यादा केयरिंग आप होते हुए दिख रहे हैं। तो उतनी ही थोड़ी सी केयर मैं अपने लिए भी रखने के लिए कहूँगी लिब्रास, you know कि आप थोड़ा सा अपने पार्टनर को स्पेस और अपना भी ख्याल रखें, बैलेंस रखें अपनी फीलिंग को, वो आपके लिए सबसे अच्छा है। वहीं अगर मैं बात करूँ करंट सिचुएशन क्या है, तो यहाँ पे आपके लिए कार्ड है the card of chariot. ये कार्ड बताता है, कई बार ऐसे होता है ना, हमें पता होता है कि कुछ लिब्रास के लिए मैं कहना चाहूँगी ऐसा महसूस कर सकते हैं कि अगर उनके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम चल रही है तो ये कार्ड बताता है कि अब वो टाइम आ गया कि वो अपनी लाइफ में अपनी पाथ को चेंज करें और रियलाइज़ करें कि अब वो समय आ गया है जहाँ पे अब मुझे आगे मूव ऑन करना है। सो उसी तरीके से आपको चीज़ों को समझना होगा, एक्सेप्ट करना होगा। वहीं रिलेशनशिप ऑलरेडी कमिटेड तरीके का चल रहा है, एक दूसरे के लिए एफर्ट है, तो मैं कहूँगी ये दिखता है कि कहीं ना कहीं आप दोनों को ही मार्च मंथ में एफर्ट्स लेने होंगे, समझना होगा, डट के और चलना होगा। कोई एक्शन या कोई रिजल्ट आपको शायद देखने ना मिले, लेकिन एक दूसरे के लिए कमिटेड रहना होगा। स्ट्रगल हो सकती है एक दूसरे के साथ रहने में, या आप कोई परिवार वाले ना माने, कोई परिस्थिति, आप दोनों की कंपैटिबिलिटी में इश्यूज आ सकते हैं, बट आप दोनों को ही पॉजिटिव रहकर डटे रहना है, गिव अप नहीं करना है। कमिटेड रिलेशनशिप में ये सजेशन होगा। लेकिन मुझे जहाँ तक जो स्ट्रॉन्ग एनर्जीज दिखती है ना लिब्राज आपके लिए, जो मुझे ज़्यादा पॉसिबिलिटी दिख रही है वो ये है कि कमिटेड रिलेशनशिप में ऐसा है कि आपके पार्टनर कोई ना कोई चीज़ को लेकर ना ज़िद में आके बैठे हुए हैं और आपकी बात सुन नहीं रहे हैं, समझ नहीं रहे हैं, और यही चीज़ आपको सबसे ज़्यादा हर्ट कर रही है और आपको अब पाथ चुनना पड़ रहा है, यार मैं लाइफ में मूव ऑन करूँ कि रुकूँ, क्या करूँ, अब समझ नहीं आ रहा है। अब आप हम कहते हैं ना, कहीं ना कहीं हम कहते हैं इरिटेट हो रहे हैं अभी, you know क्यों हो रहा है ऐसा, समझ नहीं आ रही है, सब कुछ सही चल रहा था, बेफालतू की छोटी सी बात पे इशू है। तो इस तरीके की सिचुएशन मेरे को ना सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही है आपके लिए, ये स्थिति है।
वहीं ऑलरेडी अगर बड़े टाइम से बात नहीं चल रही है, बहुत टाइम से नो इश्यूज चल रहे हैं, तो यहाँ पे मैं कम बैक नहीं कह सकती हूँ पर्सन का, because person अभी भी चीज़ों को लेके स्टबन है, ज़िद्दी हैं, क्लैरिटी उन्हें अभी भी नहीं मिल पाई है, तो वो वापस से कम बैक या अपनी परसेप्शन को बदल कर इमोशनल होकर आते हुए दिख रहे हैं। Because यहाँ पे पर्सन जब ये कार्ड आता है तो पर्सन थोड़ा सा ना प्रैक्टिकल ज़्यादा हो जाता है, इमोशंस उनके कम हो जाते हैं। तो ये एनर्जीज मुझे दिख रही हैं सिचुएशन में। वहीं अगर मैं बात करूँ कि ना आपके लिए डिवाइन गाइडेंस कार्ड क्या है, तो यहाँ पे आपके लिए कितना खूबसूरत कार्ड है। मतलब ये कार्ड ना मेरा one of the favourite card है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है surrender to what it is. यहाँ पे मतलब ये होता है कि नो यहाँ पे जैसे लड़की है ये एकदम शांत होकर उसने सब कुछ अब छोड़ दिया है। तो ये मैसेज आपसे कह रहा है कि जो है इस स्थिति में अब बहुत ज़्यादा ना सोचें कि नो कब क्या होगा, कैसे होगा, कब वो बात करेंगे, कब मानेंगे, कैसे होगा, ओवर थिंकिंग ना करें। ये कार्ड कह रहा है कि इस वक्त में जो हो रहा है होने दो। मुझे ना एक बड़ी खास बात याद आ रही है, शॉर्ट फॉर्म में बताऊंगी, बड़ी लंबी कहानी नहीं कर दूंगी, लेकिन शायद किसी के दिल को ये कहानी छू जाए और किसी की मदद हो जाए तो मुझे बड़ी खुशी होगी। लिब्रास, एक बार मैंने कहीं पढ़ा था जैसे कि मॉन्क्स होते हैं, you know या कोई भी आप स्पिरिचुअल पर्सन समझ लीजिए, तो उनकी लाइफ में ना वो पूजा पाठ करते थे, शांति से बैठे रहते थे। तो उन पे किसी ने इल्ज़ाम लगा दिया कुछ तो you know कि उन्होंने किसी के साथ छेड़छाड़ की है, कुछ ऐसा, उन्हें पता था उन्होंने नहीं किया, तो सारे लोग आके उनको ब्लेम करने लग गए, बुरा भला कहने लग गए। पर वो शांति थे, स्थिर थे अपनी लाइफ में, तो उन्होंने बदनामी भी सह ली, सब कुछ सह लिया, बट उन्होंने कुछ कहा नहीं, बस स्थिर रहे वो। कुछ उन्होंने अपने बदले में जवाब में कहा ही नहीं, जो जैसे था वैसे ही चलते रहे और बड़े शांति से अपनी रूटीन गांव में फॉलो करते रहे। कुछ महीनों बाद आके पता चला कि गांव वालों को पता चला अरे ये तो इन्होंने कुछ किया ही नहीं था, बच्ची फिर बोल पड़ी जिसके साथ हुआ था कि मैं डर के चुप हो गई थी, बट इन्होंने तो कुछ नहीं किया था, ये तो भगवान समान है, इनकी कोई गलती नहीं थी। फिर सारे गांव वाले उनके पास भागे कि हमने आपको इतना बुरा भला कहा और आपने तब तो कुछ भी नहीं कहा, आप चुप रहे, और अभी you know जब सब आके आपसे कह रहे तब भी आप चुप हैं, you know आपका कारण क्या है इतना स्थिर रहने का, इतना शांत रहने का, आप कैसे हर परिस्थिति में इतना शांत हो लेते, कोई और और होता तो अपनी सफाई में ज़रूर कुछ कहता। तो उन्होंने सिर्फ इतना ही कहा कि जो जैसा हो रहा है वो होने दो, हर एक चीज़ का एक कारण है। मैंने अपनी ज़िंदगी में यही सीखा है, यही मेरी तपस्या है कि जो जैसा है उसे होने दो, उसका कोई ना कोई कारण है, कोई ना कोई सीख है, कोई ना कोई उसकी वजह है। तो एक कहानियाँ हमारे इंसानों के लिए बनी कि हम हर परिस्थिति को सह सकें, समझ सकें। हर चीज़ में ना हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं, वजह ढूंढते हैं, बट कई बार स्थितियाँ ऐसी होती हैं जीवन में कि उसे छोड़ना ही पड़ता है ऊपर वाले के हाथ में कि अब इसके आगे कहानी तुझे पता है, तेरे हवाले। तो वही मुझे एक कार्ड देख के याद आ गया, तो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ लिब्रास कि नो ज़िंदगी में आपके शायद पार्टनर आपकी कहानी नहीं समझ पा रहे हैं, कुछ स्थिति आपके कंट्रोल में नहीं है, ऐसा चल रहा है, तो सरेंडर कर दे ऊपर वाले के हाथ में। आगे कहानी कहाँ पलटी खा जाए आपको भी नहीं पता, शायद आपके फेवर में हो जाए, शायद कुछ और लिखा हो, बट बहुत ज़्यादा कंक्लूजन मत कीजिएगा मार्च के महीने में। मैं आपसे ये कहूँगी येस एंड नो में मत जाइएगा, छोड़ दें। मार्च महीने में मुझे कोई बिग चेंजेस आपके लिए नहीं दिख रहे हैं। मैं कहूँगी एक रूटीन चलती हुई दिख रही है, बहुत ज़्यादा मेंटल स्ट्रेस ना ले, because chariot के कार्ड कई बार केतु का कार्ड माना जाता है, तो बहुत ओवर थिंकिंग होती है। तो जो जैसा है उसे वैसे रहने दें। जब समय सही आएगा तो चीज़ें आपको समझ में भी आ जाएंगी, क्लैरिटी भी आ जाएंगी, तो शांति बनाए रखें। ये आपके लिए सजेशन है लिब्रा। सो I hope आप ये कहानी से, ये रीडिंग से आपके दिल को छुई है, आप कनेक्ट हो पाए हैं। तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा एंड आपको रीडिंग अच्छी लगी है। सो ऑल्सो, या अगर आप कोई पर्सनल कंसल्टेशन चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स अवेलेबल हैं, आप वहाँ से मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.